आप जानना चाहते हैं कि जीमेल अकाउंट को कैसे बंद करते हैं या कैसे डिलीट करते हैं तो फिर ये वीडियो देखते रहें नमस्ते, मेरा नाम एकता है सबसे पहले तो सवाल ये है कि आपको एमेल अकाउंट बंद करने की जरूरत क्या है? हो सकता है आपने कई साल पहले अकाउंट बनाया हो और उसका उपयोग अब आप नहीं करते हैं हो सकता है आपको बहुत स्पैम इमेल्स या अंजाने लोगों से व्यार्थ या बेकार इमेल्स आती हैं और आप इस आईडी को बंद करना चाहते हैं या फिर आपके पास इतने सारे इमेल अड्रेसेज और आईडीज हैं कि उन्हें संभालना मुश्किल हो गया है वज़ा कोई भी हो जीमेल इमेल अकाउंट डिलीट करना हो तो आईए देखते हैं ये कैसे होता है सबसे पहले ब्राउजर में उपर टाइप कीजिए अकाउंट्स.google.com अब आप यहाँ पर गूगल अकाउंट में लोग इन कर सकते हैं चली अपना इमेल अड्रेस डाल दिया और पासवर्ट डालके साइन पर क्लिक कर दियो अब मैं अपने गूगल अकाउंट में लोग इन हूँ अब यहाँ पर अगर आपको अपना अकाउंट डिलीट करना हो तो उपर डेटा टूल्स है Data Tools पर click कीज़े अब देखे ये Data Tools खुल गया अगर आपको अपना Account डिलीट करना है तो आप यहाँ पर Account Management में Delete Account and Data पर click कीज़े अब Google आपसे कह रहा है कि आप अपना Google Account डिलीट करने की कोशिश कर रहे हैं आप चाहें तो आप ये अलग अलग चीज़ें डिलीट कर सकते हैं तो फिलहाल मैं Gmail सिलेक्ट कर देती हूँ और यहाँ पर आपको अपना Password डालना होगा फिर Google आपसे पूछ रहा है कि क्या आप अपना Account डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ पर Yes पर click कर देते हैं और अब आपसे आपके Financial Transactions यानि की वित्य लेंडेन के बारे में Google कुछ कह रहा है वो कह रहा है कि अगर आपके किसी के साथ Financial Transactions हैं तो यह आपकी जिम्मेदारी है कि आप उन्हें निभाएं और आप यह समझ लें कि इमेल अकाउंट बंद करने पर भी आपको अपनी जिम्मेदारिया निभानी होंगी और फिर यहाँ पर Yes के बटन पर click कर दीजे और Delete Google अकाउंट पर click करने से पहले एक बात आपको बता दू वो यह कि एक बार आप अपना जिमेल अकाउंट बंद कर देते हैं तो उस यूजर नेम को आप दुबारा इस्तमाल नहीं कर पाएंगे आपका सब डेटा जैसे की इमेल वगेरा सब उड़ जाएंगी तो चलिए Delete अकाउंट पर click करते हैं अब यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़े हैं जो इस जीमेल अकाउंट के साथ जुड़ी हुई हैं हमें उन्हें भी Delete करना होगा चलिए इन सब पर click कर देते हैं मैंने पहले इन सब पर click नहीं किया था चलिए अब अपना password डाल देती हूं और Delete Google अकाउंट पर click कर देती हूं यह देखिए यह जो जीमेल अकाउंट था और जो गूगल अकाउंट था वो अब डिलीट हो गया है अब आपने सीख लिया है कि आप अपने जीमेल अकाउंट को कैसे डिलीट कर सकते हैं वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजे शेयर कीजे आप हमारे क्या कैसे चानल को सब्सक्राइब करके नए वीडियो की जानकारी लगातार प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद